सियल गुमे किसी के प्यार में ईशा को लग गई है गोली और ईशान को समझ नहीं आता कि फैमिली मेंबर के रूप में वो किसे बुला है तो ईशान जो है वो नाच आते हुए भी सभी को कॉल करता है और सभी को ये बताता है कि उसे ईशा के लिए हॉस्पिटल में होना चाहिए हॉस्पिटल में नर्स सभी को बताती है कि ईशा के अंदर खून की कमी हो गई है और उन्हें ओ निगेटिव खून नहीं मिल रहा ये तो इंडियन सीरियल्स की हिस्ट्री है जब भी कोई हॉस्पिटल में होता है तो इन लोग के पास कभी खून ही नहीं होता पूरे बलड बैंक में कहीं बलड मौजूद नहीं होता और नहीं इन्हें कोई बलड देने वाला मिल रहा होता है पाइनली जो हर सीरील में होता आया है वो ही इस सीरील में होगा कि इशा के लिए blood कहीं भी available नहीं होगा और ये इतना rare blood group है जो किसी और का नहीं बलकि इशा के बेटे इशान का ही होने वाला है और इशान इस तरीके से जो अबी तक अपनी मां से नफरत करता आया है वो अपनी मा को अपना खून दे कर बचाएगा और इस तरीके से दोनों मा बेटी के बीच का बॉंड थोड़ा सा मजबूत तो होगा तो आपको हमारा वी वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट दिन में जूल बजाएए और वीडियो को पसंद आने पर इसे लाइक जरूर दीजे